बढ़ते हुए वज़न से परेशान हैं, वज़न को घटाना चाहते हैं, पेट बहुत ज़्यादा लटक चुका है, बेली फैट को रिड्यूस करना चाहते हैं, आज आपके लिए वज़न को घटाने का एक ऐसा आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर आई हूँ दोस्तों, जिसके कुछ दिनों के इस्तेमाल से ही आप अपने वज़न को घटा सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, चेहरे पर चमक आएगी और आपके बालों का झड़ना भी बंद होगा। आपके पेट से जुड़ी हुई सारी बीमारियों को दूर करेगा एक ऐसा घरेलू उपाय है। इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ अजवाइन। अजवाइन के जो छोटे छोटे से दाने होते हैं दोस्तों, ज़्यादातर हम सब के रसोई घर में होते हैं। गैस, एसिडिटी, कब्ज़ की समस्या हो, चाहे उल्टी की समस्या हो, इन सारी समस्याओं को दूर करते हैं अजवाइन के दाने। अजवाइन के ये बीज जो हैं, इसे हम लोग इंग्लिश में कैरम सीड्स भी कहते हैं। अजवाइन का सेवन दोस्तों हमें पेट दर्द से बचाता है, गठिया, अर्थराइटिस, जोड़ों के दर्द, हड्डियों के दर्द से भी राहत दिलाता है। परंतु वज़न को घटाने में अजवाइन का इस्तेमाल कैसे करना है, चलिए देखते हैं। अगली चीज़ जो कि यहाँ पर हम लेने वाले हैं लेमन। विटामिन सी से भरपूर होता है नींबू का रस। जितना ज़्यादा विटामिन सी नींबू के रस में होता है, उससे 10 गुना ज़्यादा विटामिन सी नींबू के छिलके में होता है। इसलिए आज मैं यहाँ पर लेमन का इस्तेमाल छिलके सहित करने वाली हूँ। जी हाँ, एक चम्मच अजवाइन लेना है, साथ में लेना है नींबू का छिलका। आधा नींबू के छिलके का हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं। अजवाइन के ये जो दाने होते हैं ना दोस्तों, ये हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करते हैं, हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ाते हैं। और जब हमारा हाजमा अच्छा होता है ना, तो हमारी पेट से जुड़ी सारी समस्याएँ दूर होती हैं। साथ में पुदीने के कुछ ताज़े पत्ते लिए हैं। अभी तो गर्मी का मौसम है ना दोस्तों, घर पर पुदीना ज़रूर उगाएँ। थोड़ी सी मिट्टी, गमले की मिट्टी में पुदीना की कुछ भी, कोई भी डंडियों को डाल दें, आठ दस डंडियों को डाल दें, आप देखेंगे दस दिन के अंदर पुदीना चारों तरफ फैल जाता है। मैंने भी पुदीने की कुछ डंडियों को अपने गमले में डाला था और बहुत सारा पुदीना मेरे घर पर उगा है। उसी में से इतनी पुदीना मैं तोड़कर लेकर आई हूँ, फ्रेश पुदीना। पुदीने की पत्तियाँ बहुत फ़ायदेमंद होती हैं दोस्तों, हमारे हाजमे को दुरुस्त करती हैं और साथ ही साथ पेट दर्द, गैस, एसिडिटी, खट्टी डकार, खाना हज़म नहीं होना, इन सब के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। विटामिन और मिनरल से भरपूर होती हैं पुदीना लीव्स। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ आधी छोटी चम्मच, ज़्यादा अजवाइन नहीं लिया है, चम्मच छोटे साइज़ का है, आधा छोटा चम्मच अजवाइन को एक गिलास पानी में भिगाकर रात भर रख दीजिए। सुबह उठकर इस पानी को गर्म करके आपको पीना है। पहला तरीका तो ये है दोस्तों। हमारे यहाँ तो ना अजवाइन को पीस कर उसका पाउडर भी बनाकर रखते हैं। सुबह के खाने में, लंच में जब दही खाते हैं ना दोस्तों, तो दही के ऊपर अजवाइन का पाउडर स्प्रिंकल करके खाएं, बहुत फ़ायदेमंद होता है दोस्तों।
परंतु वज़न को घटाना चाहते हैं तो इसके लिए और भी सबसे अच्छा तरीका कि सुबह उठकर खाली पेट आपको इस पानी को पीना है। इसे बनाने के लिए एक गिलास पानी लीजिए, आधा चम्मच अजवाइन डालिए, कुछ पुदीने की पत्ती डाल दीजिए। अगर पुदीना लीव्स नहीं है, परेशान मत होइए, आप पुदीना लीव्स की जगह करी लीव्स, जिसे हम लोग कढ़ी पत्ता कहते हैं, जिसको हम लोग मीठा नीम कहते हैं, आप उसकी भी पाँच से छः पत्तियों को डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हम लेंगे लेमन पील, नींबू के छिलके। आप देखिए, ध्यान से देखिए दोस्तों, ये जो नींबू है ना, इसका रस मैंने पूरा निचोड़ लिया है, इसमें बिल्कुल भी रस नहीं है और वही नींबू के छिलके को मैं काटती जा रही हूँ बिना रस के। मैंने बताया ना, दस गुना ज़्यादा विटामिन सी होता है लेमन पील में, इतने फ़ायदेमंद होते हैं नींबू के छिलके, कभी मत फेंकिए दोस्तों, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। लेमन जूस और जो अजवाइन का पानी है, ये जो ड्रिंक हम तैयार कर रहे हैं दोस्तों, ये क्या करता है पता है? हमारे शरीर में फैट को जमने ही नहीं देता है। हम जो भी खाना खाते हैं वो खाना हमें डाइजेस्ट हो जाता है, हज़म हो जाता है। जब खाना हज़म हो जाता है तो हमारे शरीर में चर्बी बढ़ने नहीं पाती। हाँ, जब हमारा डाइजेशन कमज़ोर होता है, हमें खाना हज़म नहीं होता है दोस्तों, हमारा मेटाबॉलिज्म अच्छा नहीं होता है, तो हम जो भी खाते हैं वह फैट में तब्दील हो जाता है, वह चर्बी के रूप में हमारे शरीर में जमने लगता है। और ये जो ड्रिंक है, इसे जो आपको पीना है दोस्तों, ये आपके शरीर में चर्बी को जमने नहीं देगा, क्योंकि ये आपके हाजमे को दुरुस्त करेगा, आपके पाचन को बढ़ाएगा। पाचन अच्छा है तो फैट कैसे जमेगा, इसलिए हमारा डाइजेशन अच्छा होना ज़रूरी है। अजवाइन के बारीक बारीक से दाने दोस्तों हमारे खाने को अच्छी तरह से पचाते हैं, हज़म करते हैं और शरीर में चर्बी को मोम के जैसा पिघलाने का काम करते हैं। करीब करीब पाँच मिनट सात मिनट तक आप इसे बॉईल करिए स्लो फ्लेम पर, ताकि पुदीना, अजवाइन और नींबू के छिलकों का सारा अर्क इस वेट लॉस ड्रिंक में आ जाए। देखिए कितना अच्छा इसका कलर बदल गया है, सारी चीज़ों की गुडनेस इस ड्रिंक में आ गई है। एक ऐसा वज़न को कम करने वाला ये घरेलू उपाय है जिसका उपयोग, जिसका कंजप्शन सभी उम्र वाले कर सकते हैं। अगर अभी से आपके बच्चों में मोटापा आने लगा है, बच्चों का वज़न बढ़ने लगा है, अभी से कंट्रोल करें। इस ड्रिंक को सभी उम्र वाले ले सकते हैं। इस ड्रिंक को अच्छे रिजल्ट के लिए सुबह लीजिए, खाली पेट लीजिए। चाय कॉफ़ी पीने से पहले आपको इसे पीना है। अगर वज़न को घटाना चाहते हैं तो इस ड्रिंक को गरम-गरम पिएं। कितना गरम? जितना आप लोग चाय कॉफ़ी पीते हैं उतना गरम ही आपको पीना है। जैसे चाय कॉफ़ी कैसे पीते हैं, सिप ले लेकर, वैसे ही गरम-गरम पिए। ठंडा करके पियेंगे ना तो फैट जो चर्बी है वह पिघलने नहीं पाएगी। हम लोग चाय कॉफ़ी पी लेते हैं गरम-गरम, बिल्कुल ऐसे ही आपको पीना है इसको। तो जो लोग वज़न को घटाना चाहते हैं वे गरम पिएं।
जो लोग अपने सिर्फ़ पाचन को अच्छा रखना चाहते हैं, वे हल्का गुनगुना भी पी सकते हैं। आधे घंटे के बाद चाय कॉफ़ी पिए। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच शहद डाल सकते हैं। ना मन नहीं है, शहद नहीं है तो शहद को स्किप कर दें, ज़रूरी नहीं है। है तो डालिए, नहीं है तो मत डालिए। जो डायबिटिक पेशेंट है, वे तो बिल्कुल भी शहद नहीं डालेंगे। मैंने खुद भी शहद नहीं डाला है। कुछ बूंदे नींबू के रस की चाहें तो और डाल सकते हैं। जिनका गला खराब हो जाता है सुबह के समय वे लेमन जूस ना डालें, नींबू का छिलका डाल दिया है। कभी कभी मेथी का पानी पिए। आधा चम्मच मेथी को एक गिलास पानी में उबाल कर भी आप पियेंगे। आप देख रहे हैं इसे मैंने भी पिया, अभी मेरा वज़न भी सत्तर किलो से ऊपर था दोस्तों। मैंने कम से कम पाँच से छः किलो वज़न कम किया, वो भी बिल्कुल नॉर्मल तरीके से कम किया है। कुछ भी मैंने कोई ऐसी एक्सरसाइज नहीं की है। इसी वेट लॉस ड्रिंक को मैंने कुछ दिन तक के पिया है और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। सिर्फ सुबह पीजिए, आपका मन है तो एक बार रात को सोते समय भी पी सकते हैं कि दिन भर में जो खाया है वो हजम हो। वीडियो को लाइक।